नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त, आपका होस्ट आर के, और आप देख रहे हैं आर के Trading. दोस्तों यहां पर आज सैटरडे है, 26 फरवरी 2022, और आप लोगों के लिए एक इंफॉर्मेटिव वीडियो लेकर आपके सामने मैं हाजिर हूं। जैसा कि आप यहां पे देख रहे हैं, एक एक्सिस म्यूचुअल फंड खुला हुआ है। मैं अक्सर म्यूचुअल फंड स्टॉक्स ये सब बताता रहता हूँ, रिकमेंड करता रहता हूँ। जैसा कि पिछले बार भी पोर्टफोलियो दिया था, दो दिन पहले पोर्टफोलियो दिया, कल देखिए उस पोर्टफोलियो में काफ़ी अच्छा उछाल आया, अच्छा पोजीशन बना, पैसा बना। इसी तरह एक म्यूचुअल फंड लेकर आया हूँ। एक्चुअली ये एक तरह का इंडेक्स फंड है और इसको एक्सिस लॉन्च कर रहा है। एक्सिस म्यूचुअल फंड की तरफ से ये फंड आया और बेहतरीन फंड है। पहले इस फंड के बारे में थोड़ा समझ लेते हैं। ये एक स्मॉल कैप फंड है। यहाँ पे भी आप नाम अगर देख पा रहे हैं तो यहाँ पे लिखा हुआ है Axis small cap 50 index fund. क्या लिखा हुआ है? एक्सिस स्मॉल कैप, है ना, यहाँ पे लिखा हुआ है, आप यहाँ पे देख पा रहे हैं स्मॉल कैप 50 इंडेक्स फंड। यहाँ पे हो सकता है कि थोड़ा आप कंफ्यूज हो जाएं कि आखिर ये क्या है। 7 मार्च को ये फंड क्लोज हो जाएगा, यानी 7 मार्च तक आप पैसा लगा सकते हैं अगर आपको इसमें पैसा इन्वेस्ट करना है। This is investment purpose है, this is investment purpose, not a trading purpose. ये प्योर इन्वेस्टमेंट पर्पस होगा आपका। आप इसमें इन्वेस्टमेंट पर्पस से अगर पैसा लगाना चाहें तो ज़रूर लगा लें। तो 21 फरवरी से ये फंड ओपन हुआ है, 7 मार्च तक चलेगा। इस फंड में इस बीच आप पैसा लगा सकते हैं, उसके बाद वो फंड आपको अलॉट हो जाएगा। पहली बात तो ये हो गई। अब हम यहाँ पे दो तीन वर्ड समझ लेते हैं कि स्मॉल कैप 50 इंडेक्स क्या है, है ना। ये निफ्टी तो आप समझ रहे हैं, लेकिन ये small cap 50 index fund actually ये है क्या, इसके बारे में समझ रहे हैं। तो देखिए ये जो स्मॉल कैप है, स्मॉल कैप मतलब क्या होता है कि वैसी कंपनियां जिसका मार्केट कैपिटलाइजेशन बहुत कम होता है, छोटा होता है, उसका एक ग्रुप होता है। एनएसई ने बहुत सारे अपने ग्रुप बना रखे हैं। एनएसई के अंदर निफ्टी 50 होता है, निफ्टी नेक्स्ट 50 होता है, निफ्टी मिड कैप होता है, इसी तरह निफ्टी स्मॉल कैप होता है। पिछले मार्केट की गिरावट में आपने देखा जब मार्केट कोविड के बाद से बाउंस किया था जब, तो उसमें स्मॉल कैप फंड ने आपको काफ़ी बेहतर रिटर्न, जो रिटर्न के मामले में होते हैं, स्मॉल कैप फंड ने सब लोगों को पछाड़ दिया। स्मॉल कैप फंड ने, स्मॉल कैप स्टॉक्स ने काफ़ी अच्छा पैसा बना के आपको दिया। स्मॉल कैप स्टॉक्स ने काफ़ी अच्छा पैसा बना के दिया। अब किसी एक व्यक्ति को मैं बोलूं कि आप सारे स्मॉल कैप स्टॉक खरीद लो तो वो तो परेशान हो जाएगा, वो कैसे खरीद पाएगा। अब स्मॉल कैप कितने स्मॉल कैप है ये भी आपको पता नहीं होगा, तो मैं आपको वो भी बता दूंगा कि सारे स्टॉक्स तो आप खरीद नहीं पाएंगे। तो क्यों ना एक ऐसा काम किया जाए कि मैं एक ही बार में उन सारे स्टॉक का कुछ छोटे-छोटे क्वांटिटी, कुछ छोटे-छोटे परसेंटेज वाइज खरीद लूँ, तो वो जाहिर सी बात है सारे स्टॉक्स अपने आप मेरे पास आ जाएंगे। तो उसके लिए एक्सिस ने क्या किया, ये स्मॉल कैप फंड को लॉन्च कर दिया, जिसका नाम रखा उसने स्मॉल कैप 50 इंडेक्स फंड। अब इसके अंदर भी आपको ये पता करना होगा कि आपके इसमें कौन-कौन से स्टॉक्स होते हैं, आखिर एक्सिस ने इसमें किस किस स्टॉक्स को रखा है, तो पहले इसके वो बात तो मैं बताऊंगा, लेकिन पहले आपको इसका बेनिफिट आपको समझना होगा। देखिए इसके बेनिफिट भी यहाँ क्लियर लिखा हुआ है, हाई पोटेंशियल फॉर ग्रोथ है ना, जो कि मैंने आपको पहले ही बोला कि यहाँ पर मार्केट जब रिकवर कर रहा था तो स्मॉल कैप फंड ने एक अच्छा रिटर्न बना के दिया, स्मॉल कैप स्टॉक्स ने काफ़ी अच्छा रिटर्न बना के दिया। पोर्टफोलियो डाइवर्सिफिकेशन हो जाता है क्योंकि अलग-अलग स्टॉक में इन्वेस्टमेंट रहता है तो काफ़ी अच्छा पोर्टफोलियो डाइवर्सिफिकेशन होता है। मार्केट जब गिरता है, मार्केट जब उठता है, जब मार्केट साइड होता है, हर कंडीशन में वो अपने आप को स्टेबल रखने की कोशिश करता है क्योंकि अलग-अलग स्टॉक्स में पैसे लगे होते हैं ना वहाँ पे। इसी तरह इमर्जिंग कंपनी, जो भी कंपनियां इसके अंदर आती है वो काफ़ी ग्रोथ वाली होती है और काफ़ी उसमें बिजनेस की संभावनाएं काफ़ी ज़्यादा होती है। इस वजह से ये सारी चीज़ें, ये सारे चीज़ें आपको मिलती रही। लिवरेज मार्केट बीट, मतलब लिवरेज के हिसाब से जो आप लोग, आ, इसका यहाँ पे कोई असर उतना पड़ेगा नहीं। लिवरेज मार्केट बीट कहने का मतलब कि आप एक बार में सारे तो स्टॉक नहीं खरीद पाएंगे, स्टॉक खरीदेंगे तो कितना पैसा लग जाएगा सारे। अगर मैं स्मॉल 50 की बात कर रहा हूँ, स्मॉल कैप 50, 50 मतलब 50, कम से कम 50 स्टॉक होगा तभी तो उसका नाम 50 रखा है, तो 50 स्टॉक तो आप खरीद नहीं पाएंगे ना, तो क्यों ना हम 50 स्टॉक का पूरा बास्केट खरीद ले। तो इसके लिए देखिए मैं आपको दिखाता हूँ कि निफ्टी ने, ये निफ्टी का स्मॉल कैप इंडेक्स है, इसके अंदर अगर मैं जा रहा हूं तो यहाँ पे भी वो मुझे दिखाने और बताने की कोशिश करता है। देखिए यहाँ पे ध्यान से देखिए, वो यहाँ पे मुझे बताने और दिखाने की कोशिश करता है कि किस किस स्टॉक्स में कितने कितने परसेंटेज वाइज लगे हुए। मैं आपको यहाँ पे पूरा अगर दिखाऊं तो यहाँ पे देखा रहा है कि कंज्यूमर गुड, यानी कि कंज्यूमर गुड क्या है, कितने पैसे लगे हैं कंज्यूमर गुड में, तो चालीस, फोर्टी वन परसेंट के आसपास में कंज्यूमर गुड में स्टॉक्स होते हैं, कंज्यूमर गुड के स्टॉक होते हैं। IT के 21% के आसपास में, ऑटोमोबाइल के 15% के आसपास में, फाइनेंशियल सर्विसेज में 11 पॉइंट के आसपास, मेटल में 3 पॉइंट, फार्मा में 4.65, केमिकल में 2.88, केमिकल और ऑयल एंड गैस में 1.5%। ये सारे जितने भी सेक्टर हैं उन सारे सेक्टर के जो लीडिंग स्टॉक हैं, जो लीडिंग स्टॉक हैं स्मॉल कैप में, उन सारे स्टॉक्स को कलेक्ट करके एक फंड बनाया गया जिसका नाम एक्सिस स्मॉल कैप फंड रखा गया 50। तो यहाँ पर इतने सारे अब कंज्यूमर गुड के अंदर मान लीजिए कि जितने स्टॉक्स हैं क्या आप सारे खरीद पाएंगे? एक बार में नहीं खरीद पाएंगे। IT के सब खरीद पाएंगे? नहीं खरीद पाएंगे, स्मॉल कैप ऑटोमोबाइल नहीं। तो इससे अच्छा बचने का क्या है? और ये तो डाइवर्सिफिकेशन है ना, कंज्यूमर है, IT है, फाइनेंशियल है, मेटल है, फार्मा है, केमिकल है, ऑयल, गैस, ऑटोमोबाइल, सब डाइवर्सिफिकेशन हो गया, यानी कि आपका रिस्क जो है डाइवर्सिफाई हो जाता है, रिस्क अब आपका बहुत लोएस्ट हो जाता है इस कंडीशन में जाके। इस वजह से फंड को एक्चुअली लोग पसंद करते हैं और ये मुझे अच्छा लग रहा है ये फंड, इसलिए मैं आपको, मैं ऐसे तो कोई फंड और किसी स्टॉक के बारे में बताता हूँ नहीं जब तक कि खुद उसका पूरा चेक ना कर लूँ। तो यहाँ पे आपको ये स्मॉल कैप फंड इसने जो एक्सिस ने लॉन्च किया, आपको इस पर एक बार नज़र देना चाहिए। तो बेनिफिट आपको मैंने बता दिया कि क्या होता है बेनिफिट, कि आपका डाइवर्सिफिकेशन हो जाता है, इमर्जिंग कंपनियों में पैसा लगता है और, अ, निफ्टी के टॉप 50 स्मॉल कैप फंड में पैसा लगता है। अब इसके अंदर भी आप जाएंगे ना तो निफ्टी के टॉप 50 स्मॉल फंड में, तो मैं आपको यहाँ पे दिखाने की कोशिश करता हूँ जैसे कि कौन-कौन से स्टॉक्स हैं, तो मैं इस पर एक बार क्लिक करके चेक करता हूँ आपको आपके सामने में।
देखिए मैं फिर आपके सामने क्लिक कर रहा हूँ ना, इस इंडेक्स कॉन्स्टिट्यूशन में करता हूँ किसका कितना है। इसमें एक एक्सेल सीट ओपन होता है और एक्सेल सीट में आपको देखिए एक जो एक्सेल सीट ओपन हुआ, इस एक्सेल सीट में उन सारे स्टॉक्स का नाम जिसके अंदर इस फंड में पैसा लगने वाला है, जिसके अंदर इन फंड में पैसा आपका इन्वेस्ट होगा, उन सारे स्टॉक्स का नाम 50 स्टॉक होंगे। देखिए ना टोटल 51 है ना जन सर, तो एक नंबर तो आपका कंपनी नेम हो गया, इसलिए टोटल 50 स्टॉक हो गए। तो 50 स्मॉल कैप फंड। अब इस यहाँ पे भी आप समझिए कि कौन कौन से स्टॉक्स हैं। पचासों स्टॉक को मैं आपको कहूँगा खरीदने, खरीद पाएंगे? मुश्किल है ना, नहीं खरीद पाएंगे। तो क्यों ना हम उस पूरे फंड को ले लें जिसके अंदर इन सारे स्टॉक्स का छोटे-छोटे क्वांटिटी में आपको मिल जाएगा एक ही बार में। आप इसमें पैसा लगाइए 5000 से, आप पैसा लगाइए 10000 से, डजेंट मैटर, आप पैसा मिनिमम 5000 से इसमें एनएफओ में डाल सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं। इसके अंदर जो स्टॉक्स रखा गया है, देखिए अलग-अलग सेक्टर में, जैसा कि मैंने वहां पर आपको सेक्टर दिखाया, इसमें स्टॉक्स आप देख लेंगे तो आपका दिल खुश हो जाएगा। Aarti industries, Alok, Amber enterprise, Anupam Rasayan, Avanti feed, Bajaj electrical, Balaji amines, bank of Maharashtra, Birla corporation, Birla soft, C S C, Can Fin Homes, C eight, central bank, C D S L, Chambal fertiliser, CAMS, Cyient, Dilip Buildcon, F S L, G M M fertiliser, Granules India, Graphite India, H E G, Happiest Mind, I D B bank, I D F C, India Bull Housing Finance, Indian Energy Exchange, Indian Overseas Bank. आप देखते जाइए ये टॉप 50 स्मॉल कैप जो है, चाहे इसमें कोई भी हो, चाहे पीवीआर हो, पीवीआर भी देखिए आपका स्मॉल कैप फंड में आ रहा है ना, पीएनबी हाउसिंग, ये सारे Jubilant, MTC, M, MCX, rail R V N L, Radico Khaitan, Rallis India, ये सारे इमर्जिंग स्टॉक हैं, ये सारे इमर्जिंग स्टॉक हैं। Welspun Corp, Zensar technology, Wockhardt pharma, Strides pharma, Sterlite technology, Route mobile, सारे के सारे कौन है, इमर्जिंग है। तो जब इतने बेहतरीन स्टॉक्स हैं और आपका मन ये कर रहा है कि मुझे ये स्टॉक लेना चाहिए कि मुझे वो स्टॉक लेना है, आप कंफ्यूज हो गए, ये ले रहे हैं सीडीएसएल ले रहे हैं तो कैनफिन छूट रहा है, बिरला सॉफ्ट पकड़ रहे हैं तो एचईजी छूट रहा है, तो ये इन सारे झंझटों से मुक्ति पाइए ना और आप डायरेक्ट जो है स्मॉल कैप फंड में पैसा लगा दीजिए, निफ्टी के स्मॉल कैप 50 इंडेक्स फंड में, जिसका लास्ट डेट जो है 7 तारीख को आएगा। 9 दिन बचा हुआ है, यहाँ पे टाइम भी चल रहा है, 9 दिन बचा हुआ है। आप इसके दरमियान पैसा लगा सकते हैं, मिनिमम आप 5000 से भी लगा सकते हैं, 10,000, जो भी आपका इन्वेस्टमेंट पर्पस, ये प्योर इन्वेस्टमेंट पर्पस से होगा दोस्तों। तो अगर आप इसमें पैसा लगाते हैं तो मेरे ख्याल से एक बेहतरीन आपको रिटर्न मिलेगा आगे आने वाले समय, क्योंकि मार्केट अभी गिरावट का दौर दिखा रहा है, अभी रशिया यूक्रेन का युद्ध चल रहा है तो मार्केट डाउनफॉल किया हुआ, इसका मतलब आपको और भी ज्यादा इसके क्या यूनिट मिल सकते हैं अगर आप गिरावट में पैसा लगाते हैं तो, क्योंकि जब ये उठेगा मार्केट बाउंस करेगा तो ये सारे स्मॉल कैप फंड में, सारे स्मॉल कैप स्टॉक्स के बिना तो बाउंस कर ही नहीं सकता, तो बाउंस तो करेगा, तो यहाँ आपको एक अच्छा पैसा बन सकता है। तो आपके लिए एक इंफॉर्मेशन वीडियो है Axis Nifty small cap fund index है ना। इसका अगर आपको अकाउंट इसमें अगर डालना हो, अगर आपको इसकी जानकारी चाहिए इसके बारे में, इसके, अ, कहाँ पे मिलेगा नहीं मिलेगा, तो मैं इसके डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक डाल देता हूं, आप उस पर क्लिक करके जानकारी ले सकते हैं। दोस्तों आप इसमें चाहें तो एसआईपी भी स्टार्ट कर सकते हैं, देख रहे हैं एसआईपी भी स्टार्ट कर सकते हैं, डजेंट मैटर, कोई दिक्कत वाली बात नहीं होगी। यहाँ पे लिखा हुआ है investment objective to provide returns before expenses that closely corresponds to the total returns of the Nifty small cap 50 subject to tracking, however then can be assured that the investment objective scheme will be achieved. यानी कि जितने 50 स्टॉक हैं स्मॉल कैप फंड के जो कि निफ्टी का हिस्सा है, उसमें एक पैसा लग सकता है आपका इन्वेस्टमेंट पर्पज से। तो ये प्योर इन्वेस्टमेंट पर्पज से, तो जिनको भी इन्वेस्टमेंट करना हो वीडियो में लिंक दिया गया, आप उस पर क्लिक करके अपना इन्वेस्टमेंट के लिए चेक कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, उम्मीद है ये जानकारी आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो मुझे फीडबैक जरूर दें, वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें चैनल को। मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।